दान धन सतगुरु तेरा ही आसरा। भाई जी, सतगुरु की मेहर से सतगुरु जी ने नामदान बख्शा लगभग सन उन्नीस सौ छियानवे सत्तानवे में। तब से सतगुरु ने अपने चरणों से जोड़ रखा था, लेकिन जो चीज़ होनी चाहिए थी, जिस हिसाब से सेवा सिमरन करना चाहिए था, उस हिसाब से कभी नहीं कर पाए। खुद की कमियाँ थी, खुद की गलतियाँ थी, जो सतगुरु जी ने अब निकलवाई। एक क्लास फेलो था मेरा, प्लस टू में हम लोग लगभग टू थाउजेंड या लगभग उससे एक साल पहले इकट्ठे थे। उसके बाद हम लोग अलग अलग हो गए, वो अपनी जॉब पे चला गया और मैं दुकानदारी में चला गया। करीब बारह या तेरह साल बाद उस बंदे से बातचीत हुई। उस बंदे ने बताया जैसे उसका सेवा सिमरन काफ़ी अच्छा चल रहा था। उसने जब भी पूछना भाई सिमरन, तो आगे से जवाब यही होता था कि भाई एक मिनट भी नहीं बैठते। तो अब तो जैसे सतगुरु याद दिलवाता है पीछे की, तो कभी ऐसे दिन भी निकले थे, पूरा पूरा महीना भी ऐसे निकला था कि कभी नारा भी नहीं जुबान से निकला था। फिर उन भाई से बातचीत शुरू हुई, बातचीत चलती रहती थी। अब उन्होंने बाद में बताया कि वो यहाँ से अखंड सिमरन में आए, वो अखंड सिमरन में बैठे, सतगुरु ने उनको नज़ारे दिखाए जैसे। तो उनसे फ़ोन पे बात हुई तो उन्होंने बोला कि भाई तू एक बार सरसा आ जा। तो क्योंकि जैसे काल भी शरारत करता है, मन भी शरारत करता है, वो दबाव डालते हैं भी नहीं जाना, तो काफ़ी दिन बहाने बनाए, नहीं भाई जी नहीं आ सकते, घर की प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा हैं, दिक्कतें हैं, कैसे आएंगे, कैसे होगा। तो बोले नहीं भाई तू एक बार आ जा, एक बार मेरी रिक्वेस्ट मान ले, सिर्फ एक बार के लिए आ जा। तो मालिक ने रहमत करनी थी भाई, तो उन्होंने सतगुरु ने बुला लिया उनके ज़रिए कैसे भी। तो यहाँ आए, सतगुरु की रहमत हुई, यहाँ बैठे। कभी याद नहीं आता भी एक मिनट भी ढंग से बैठ के सिमरन किया हो, सेवा की हो। सारा दिन बुरे कर्म, सारा दिन बुरे कर्म। तो मालिक ने रहमत की, सतगुरु जी ने बिठाया, उन्होंने करवाया। और जो कभी सोचा नहीं था, कभी ख्याल में नहीं था कि इस हद तक सतगुरु ले जा सकते हैं, वहाँ तक सतगुरु लेके गए। बस भाई जी, वो सतगुरु है करने करवाने वाला, वो कर सकता है, किसी की कुछ हिम्मत नहीं है कुछ कर जाए। लोग कहते हैं कि चमत्कार नहीं होते। अरे भाइयों चमत्कार होते हैं, अपन देख नहीं पाते, अपनी आंखें नहीं है। कोशिश तो करके देखो, बैठो तो सही, सिमरन तो करो। आपके कदम उठाने से पहले वो आपको चमत्कार दिखाएगा, लेकिन उसके लिए पहले खुद को हिम्मत करनी पड़ेगी, सिमरन करना पड़ेगा।
भाई जी, सभी से हाथ जोड़कर बेनती है, सिमरन कर लो, सिमरन कर लो, उसी में फ़ायदा है। सिमरन हमने अपने लिए करना है, सतगुरु के लिए नहीं करना। उसमें फ़ायदा अपना है। सतगुरु जी ने हमारे कर्म काटने हैं, उसने ने बहाने बनाए हैं, बहाने बना के हमारे कर्म काट रहे हैं। और जो कटवा लेगा, जो सिमरन कर लेगा, भाई वो फ़ायदे में रहेगा, नहीं तो काल की मार तो पड़ेगी पड़ेगी, कोई नहीं बचा सकता। भाई जी, शुरू में तो जैसे कभी बैठे नहीं थे, लेकिन यहाँ सरसा दरबार में आने पे सतगुरु जी ने मेहर की, उन्होंने बिठाया शुरू में दो या तीन घंटे, और उसके बाद टाइमिंग बढ़ी और लगभग तेरह चौदह घंटे सतगुरु ने बिठाया। सतगुरु ने रहमत की, लगातार बिठा के सिमरन करवाया। और जो जैसे पहले लाइफ थी, उस लाइफ में इतना चेंजिंग आ गया कि कभी सोच भी नहीं सकते थे कि हाँ ऐसी लाइफ भी हो सकती है। हर टाइम कोई ना कोई परेशानी खड़ी रहती थी, अब कोई परेशानी नहीं है, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। हर समय सतगुरु साथ देते हैं, कोई काम ऐसा है ही नहीं कि हाँ सोचना पड़े उसके लिए, सोचने से पहले हर काम होते हैं। धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा।